Hello students, welcome to my channel civil engineering chapterwise. आज की वीडियो है आपकी प्लम्बिंग सर्विस लेक्चर सेवन्थ। इसमें हम कवर करेंगे Water Supply System का थर्ड पार्ट। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video. First and second part हम कवर कर चुके हैं, ये हमारा थर्ड पार्ट। इसमें हम देखेंगे Pumps के बारे में, वाल्व्स एंड fire hydrants के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। Pumps, Pumps क्या होते हैं? It is defined as hydraulic machine which converts mechanical energy in the form of pressure energy. The pump push the fluid into the hydraulic system. The pump may be submerged in the fluid or placed external to the fluid. ठीक है, Pumps क्या होते हैं? मशीन होती है जो कि मैकेनिकल एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट करती है। ये प-, जो पंप है लिक्विड में डूबे भी हो सकते हैं, सबमर्ज्ड भी हो सकते हैं और इनको हम बाहर से भी ऑपरेट कर सकते हैं, यानी कि लिक्विड के बाहर भी रख के इसको हम ऑपरेट कर सकते हैं। पंप हमारे दो टाइप के होते हैं, reciprocating pump and centrifugal pump. Reciprocating pump क्या होते हैं, ये देखिए, रेसिप्रोकेटिंग पंप ये हमारे पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप होते हैं। ठीक है, ये देखिए फिगर में, ये है हमारा रेसिप्रोकेटिंग पंप। इसमें जो पार्ट्स होते हैं, एक होता है सक्शन पाइप, एक डिलीवरी पाइप, एक cylinder with a piston, piston rod, connecting rod and a crank. ठीक है, फिर delivery valve and suction valve. अब देखिए स्टार्टिंग से देखिए, ये हमारा वाटर एरिया, यहाँ पे हमने पंप को अपना लगाया है, इसको बोलते हैं सक्शन पाइप, जो कि पानी को सक करती है। ठीक है, सक्शन पाइप, सक्शन पाइप के ऊपर ये है हमारी सक्शन वाल्व। सक्शन वाल्व का काम क्या होता है, ये पानी की एंट्री को तो अलाउ करता है, बट जब ये बैक डायरेक्शन में वापस पानी आता है तो उसको अलाउ नहीं करता है, वहीं पे ये बंद हो जाता है। ठीक है, ये देखिए, ये होती है हमारी क्रैंक, ये कनेक्टिंग रोड, ये पिस्टन और ये सिलेंडर। ठीक है, अब क्रैंक जब मूव करता है, रोटेट करता है, तो अपने साथ क्रैंक जो कनेक्टिंग रोड है ये भी मूव करता है और ये पिस्टन है फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है। जब वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में यानी कि इस डायरेक्शन में मूव करता है तो यहाँ पे वैक्यूम जनरेट होता है, जिससे कि पानी ऊपर की तरफ आता है, पानी यहाँ से ऊपर आ जाएगा। और जब ये दोबारा बैकवर्ड डायरेक्शन में आता है पिस्टन, तो ये पंप पानी, पानी को ऊपर की तरफ पुश करता है, क्योंकि नीचे तो ये वाल बंद हो जाती है और ऊपर की तरफ जो हमारी डिलीवरी वाल है ये ओपन हो जाती है और पानी हमारा ऊपर की तरफ चला जाता है और डिलीवरी पाइप से ये पानी जहाँ पे हमें डिलीवर करना होता है वहाँ पे ये पहुँच जाता है। तो ये होता है हमारा reciprocating pump. उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट हमारा है वर्किंग, जो अभी मैंने बताया है वही इसकी वर्किंग है। क्रैंक जब रोटेट करता है अपने साथ पिस्टन को फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है, जिससे कि उसमें वैक्यूम जनरेट होता है। वैक्यूम से वाटर को वो सक करता है, ज़मीन से पानी को उठाता है और डिलीवरी पाइप में उसको ट्रांसफ़र कर देता है। ये है इसकी वर्किंग। नेक्स्ट हमारा आता है Centrifugal pump. Centrifugal pump इसके पार्ट्स हैं impeller, casing, suction pipe and delivery pipe. ये देखिए, ये है हमारी Centrifugal pump. Centrifugal pump ये है हमारा सक्शन पाइप जहाँ से पानी को सक किया जाता है। ये है हमारी केसिंग, ये है इम्पेलर, इसमें वेन्स हैं, ये एक फैन की शेप में होता है। जब मोटर रोटेट करती है तो ये वेन्स को घुमाती है और यहाँ पे ये है इस डायरेक्शन में ये रोटेट करता है, जिससे पानी सक किया जाता है और सक्शन पाइप के थ्रू ये पाइप पानी हमारा केसिंग के अंदर आ जाता है। यहाँ से ये पानी डिलीवरी पाइप में इसको डिलीवर कर दिया जाता है और ये जहाँ पे हमें डिजायर्ड प्लेस होगा वहाँ पे इस पानी को ये पहुँचा देता है। इसको बोलते हैं Centrifugal pump, क्योंकि इसमें सेंट्रीफ्यूगल जो प्रेशर है वो एक्ट करता है। इसको हम पानी में डुबो के भी यूज़ कर सकते हैं और पानी के बाहर भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ हमें ध्यान देना होता है, इसमें स्टार्टिंग में हमें कुछ लिक्विड इसके अंदर फिल करके रखना पड़ता है, जिसको बोलते हैं प्राइमिंग। ठीक है, पानी को हम इसके अंदर डाल के रखते हैं ताकि जब ये रोटेट करे तो वैक्यूम जनरेट हो और पानी को ये ऊपर डिलीवर कर सके। ठीक है, सेम वर्किंग यही भी अभी ये बताई है, वही है इसमें भी है। नेक्स्ट आता है हमारे valves. For proper functioning of pipeline, valves made of iron और brass are used. In the water supply mains, water stops और control the flow of liquid like liquid gases etcetera. Valves हमारी क्या होती हैं, ये भी जो पाइप को, जो पाइप ऑपरेशंस हैं, पाइप डिस्ट्रीब्यूशन के जो हमारे ऑपरेशंस होते हैं उनको इजीली ऑपरेट कर सकें तो इसको हम करते हैं वाल्व्स के थ्रू। तो वाल्व्स क्या क्या काम करती हैं, ये पानी को रोकती हैं, उसकी स्पीड को कम करती हैं, उनको रेगुलेट करती हैं। तो ये काम होता है हमारी वाल्व्स का। तो वाल्व्स काफ़ी सारे टाइप्स की होती हैं, जैसे sluice valve, stop valve, air reflux valve, इन सबको हम एक एक करके अब डिस्कस करेंगे। फर्स्ट आती है हमारी sluice valve and stop valve. इसी को ही हम गेट वाल्व भी बोलते हैं। गेट से नाम जैसे सजेस्ट किया है वैसा ही इसका काम है। गेट का मतलब यानी कि जो किसी चीज़ को रोकने के लिए बनाया जाता है, यानी कि पानी को रोकने के लिए बीच में गेट लगा देते हैं, उसी को हम स्टॉप वाल्व भी बोल देते हैं और sluice वाल्व भी बोलते हैं। जैसे इस फिगर में आप देखिए, वाटर इधर से आ रहा है और ये जो हमारा हैंडल है, हैंडल हमने जब टाइट कर दिया तो ये जो अरेंजमेंट है नीचे आ जाता है और पाइप को ब्लॉक कर देता है बीच से, ठीक है। बट जब हमने इसको हैंडल को रिवर्स डायरेक्शन में रोटेट किया तो ये जो हमारा ब्लॉकेज है ये ऊपर की तरफ चला जाता है और हमारा नीचे वाला रास्ता ओपन हो जाता है, बिल्कुल खुल जाता है, तो और पानी एक जगह से दूसरी जगह इजीली चला जाता है। तो ये होता है हमारा गेट वाल्व। ये कास्ट आयरन का बना होता है। नेक्स्ट हमारा आता है air relief valve. Air relief valve क्या होती है? जब भी हमारा जो लिक्विड पाइप है उस पाइप के अंदर कोई एयर अगर एक्यूमुलेट होती है तो वहाँ पे प्रेशर जनरेट हो जाता है। उस प्रेशर को जनरेट ना होने देना ये हमारा मेन काम होता है। तो उसके लिए हमें जो भी एयर है उसको इफेक्टिवली बाहर निकालना होता है, तो वो काम करता है हमारा एयर relief valve. ये देखिए, ये पानी से भरा हुआ है। जब पानी ज़्यादा भरा होता है तो ये अपनी पोजीशन में ऐसे ही रहता है। अगर यहाँ पे हवा ज़्यादा है तो हवा यहाँ से जाके और इस चैम्बर में इकट्ठा होने स्टार्ट कर देगी। इकट्ठा होते होते ये क्या करेगी, अपना स्पेस एक्वायर करेगी और वाटर को नीचे की तरफ पुश करेगी, जिससे कि ये जो अरेंजमेंट है ये नीचे की तरफ चला जाएगा और ऊपर से ये ओपनिंग है ये ओपन हो जाएगी और वाटर जो हमारी एयर है वो वहाँ से एस्केप हो जाएगी, बाहर निकल जाएगी। ये देखिए, ये हमारी एयर relief valve. नेक्स्ट हमारी रिफ्लेक्स वाल्व, check valve और नॉन रिटर्न वाल्व। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वाल्व है। इसका मेन काम क्या होता है, ये पानी को एक तरफ तो एंट्री देता है बट वहाँ से बैकवर्ड बिल्कुल भी आने नहीं देता। ये देखिए, पानी एक तरफ से आ रहा है, पानी का जब फोर्स लगता है तो ये जो गेट है, ये जो अरेंजमेंट है, ये ऊपर हो जाता है और पानी साइडों में से आगे निकल जाता है, ठीक है। बट जब पानी वापस आता है तो ये क्या, जो हमारा अरेंजमेंट है अपने मेन जो हमारा ओरिजिनल प्लेस होता है वहाँ पे आके रुक जाता है, क्योंकि आगे उसको मूवमेंट की जगह नहीं होती और पानी कहीं से भी आगे नहीं जाता। तो ये रोक देता है पानी को जब वो बैकवर्ड डायरेक्शन में आता है। काफ़ी इम्पोर्टेंट हमारा जो इक्विपमेंट है वो यही होता है, रिफ्लेक्स वाल्व और check valve और नॉन रिटर्निंग वाल्व।
फिर है सेफ्टी वाल और प्रेशर रिलीफ वाल। इसका भी हमारा वही काम है जैसे कि एयर रिलीफ वाल का है। इसमें जब प्रेशर ज़्यादा हो जाता है हमारे पाइप को, पाइप में, तो उसको हम रिलीज़ करते हैं ताकि पाइप हमारी फटे ना। तो ये हमारा काम करता है प्रेशर रिलीफ वाल। ये होती है हमारी प्रेशर रिलीफ वाल। इसको हम कनेक्ट करते हैं जो समिट पॉइंट होते हैं, जो हमारे ऊपर वाले पॉइंट होते हैं वहाँ पे, ताकि वो वहाँ पे जो एयर इकट्ठी हो या फिर प्रेशर हो, वहाँ से हम प्रेशर को रिलीज़ कर सकें। नेक्स्ट हमारी है scour valve, blow off valve and wash out valve. इसको हम पाइप के एंड में कनेक्ट करते हैं जहाँ पे इसमें मौजूदा जो मिट्टी होती है, जो सिल्ट होती है, क्ले होती है, जो कोई भी अनवांटेड मटेरियल होता है पाइप में, उसको हम वहाँ से निकाल सकें। ये देखिए फिगर में आप देख रहे हैं, ये जो आदमी है ये पाइप को ओपन कर रहा है और यहाँ से जो वॉश आउट है, जो हमारा ड्रेन, ड्रेन करने के लिए हमारी जो मिट्टी इसके अंदर है वो वहाँ से निकल जाएगी। ये होती है हमारी स्कोर वाल। नेक्स्ट आता है हमारा स्विंग चेक वाल। इसका भी वर्किंग बिल्कुल सेम है जैसा कि हमारा चेक वाल का है। स्विंग चेक वाल ये भी पानी की एंट्री को तो अलाउ करता है एक डायरेक्शन में, बट वापस जब पानी आता है तो उसको ये अलाउ नहीं करता। ये भी हमारा स्विंग चेक वाल होता है। नेक्स्ट आता है हमारा एंगल वाल। एंगल वाल क्या होती है? जब पाइप, दो पाइप 90 डिग्री के एंगल पे कनेक्ट किए जाते हैं और वहाँ पे वाल की भी ज़रूरत होती है तो वहाँ पे हम लगाते हैं एंगल वाल। ठीक है, ये देखिए, the use of angle valve reduce the number of joints and thus save installation time. Installation time इससे काफ़ी बचता है और काफ़ी ज़्यादा जो वाल्स हैं, फिटिंग्स हैं, वो इससे बच जाती हैं, उससे कॉस्ट हमारी काफ़ी कम हो जाती है। नेक्स्ट है बाल चेक वाल। ये इसका भी काम बिल्कुल सेम है चेक वाल की तरह। ये जब फ्लो आता है तो बॉल को ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देता है। बॉल जब ऊपर की तरफ शिफ्ट होती है तो ये के जो इसका गेट है ये इस शेप में हो जाता है, बट जब ये वापस वाटर फ्लो करता है तो ये बॉल नीचे आके यहाँ पे एंट्रेंस पे इसको रोक लेता है और पानी को आगे नहीं जाने देता। ये होता है हमारे बॉल चेक वाल। नेक्स्ट आता है हमारा ग्लोब वाल। ये भी बिल्कुल सेम ही काम करता है। ये देखिए, जब हैंडल को हम रोटेट करते हैं डायरेक्शन में तो ये ऊपर की तरफ मूव करता है। ऊपर की तरफ मूव करता है तो वाटर यहाँ से निकलना स्टार्ट कर देगा और पाइप में आगे फ्लो कर जाएगा। बट जब हम इसको रिवर्स डायरेक्शन में टाइट करते हैं तो ये बिल्कुल भी जो ओपनिंग है वो उसको क्लोज कर देगा और पानी यहीं के यहीं रुक जाएगा। तो ये होता है काम हमारी ग्लोब वाल का।
नेक्स्ट है needle valve. It is a smart port of needle. ये देखिए, ये है नीडल वाल्व। नीडल वाल्व का काम क्या होता है? ये जब काफ़ी प्रीसियस काम होता है, जहाँ पे जो लिक्विड की क्वांटिटी मेजर की जाती है काफ़ी प्रिसीशन के साथ, तो उस केस में हम इस नीडल को, नीडल वाल्व को यूज़ करते हैं। ठीक है, जैसे हमें दस ड्रॉप्स की ज़रूरत है पानी की और उसको हमने मेज़र करना है, यानी कि दस एम एल हमें ही चाहिए, तो इस नीडल वाल्व से हम बिल्कुल एग्जैक्ट अमाउंट में उसको निकाल सकते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है fire hydrant. Fire hydrant आप सभी ने देखा भी होगा, इसका काम क्या होता है, ये हमारा गलियों के कोने पे लगा होता है, जो काफ़ी अर्बन एंड प्लान्ड सिटीज़ होती हैं उसके हर एक स्ट्रीट पे ये मिलते हैं। बिल्डिंगों के आसपास हाई राइज बिल्डिंग होती है, हर एक में fire hydrants मिलते हैं। इनका काम क्या होता है, आग लगने पे आग को बुझाना। ठीक है, ये हमारे दो टाइप के होते हैं, flush hydrant and post hydrant. ये देखिए, ये हमारा जो है ये है फ्लश हाइड्रेंट। ये पुराने टाइम पे यूज़ किया जाता था, ज़मीन के अंदर इसको हम एक बॉक्स बना के, कंक्रीट का बॉक्स बना के उसमें हम इसको प्लेस करते थे। तो ये होता था हमारा fire hydrant, इसको बोलते हैं फ्लश हाइड्रेंट। ये है हमारा पोस्ट हाइड्रेंट। ये देखिए, इसको आपने देखा होगा, ये इंडिया में काफ़ी कम देखने को मिलते हैं, बट जो वेल डेवलप्ड सिटीज़ हैं, कंट्रीज़ हैं, तो वहाँ पे ये काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। इसका भी काम सेम है, इसको भी हम जब इमरजेंसी के टाइम, फायर के टाइम इसको हम यूज़ करते हैं। इसमें पाइप लगा के और जहाँ पे इसको पानी को पहुँचाना है वहाँ पे इसको पहुँचाया जाता है डिज़ायर्ड अमाउंट में। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट टूल है, इनको बोलते हैं fire hydrants. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी, तो इसको सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में इसको शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके मुझे बताएं ये वीडियो कैसे लगी आपको। Thank you for watching, have a good day.